नमस्कार, मैं Amit Bhobhia. दोस्तों, बहुत से साथियों का ये सवाल आ रहा है कि Punjab State lottery में चल क्या रहा है, तो मैं आप लोगों को आज उसी के बारे में बता दूं। दरअसल ये जो चल रहा है ना, ये केवल Punjab State lottery तक सीमित नहीं है, ये अब सिक्किम स्टेट लॉटरी में भी जाएगा और कुछ दिनों में और राज्यों की लॉटरियों पर भी इसका असर पड़ेगा, केवल मात्र केरला स्टेट की लॉटरी को छोड़कर। अब इसके पीछे का रीजन क्या है, अपन ये समझते हैं। आपने एक व्यक्ति का नाम सुना होगा, Santiago Martin. इस व्यक्ति को लॉटरी किंग के नाम से जाना जाता है। लॉटरी किंग के नाम से इसलिए जाना जाता है क्योंकि भारत का सबसे बड़ा लॉटरी का काम करने वाला व्यक्ति है ये। और पिछले ही दिनों पंजाब स्टेट की जो हाई कोर्ट है, यानी Punjab and Haryana high court, वहां पर एडवोकेट भानु प्रताप सिंह ने एक एप्लीकेशन दी और कोर्ट को बोला कि भाई जो पंजाब सरकार है इसकी लॉटरीज जो बिकती थी, जितना वॉल्यूम था उसके हिसाब से अब जो रिवेन्यू है वो कम आने लग गया, इसके पीछे की वजहें जो है उनको तलाशा जाए। और उन्होंने ये भी कहा कि पंजाब स्टेट की जो लॉटरीज है इनके अंदर इरेगुलरिटीज हो रही हैं और इस वजह से ये जो रिवेन्यू है ये गिर रहा है। कोर्ट ने पंजाब सरकार को बोला कि सख्ताई करो, इलीगल क्यों होने देते हो। अब जब पंजाब पुलिस ने इलीगल वालों को रोकना शुरू किया तो सबसे बड़ी चीज उसके अंदर ये उभर कर सामने आई कि लॉटरी लगभग ऑनलाइन बिक रही है और इस सब के पीछे लॉटरी किंग Santiago Martin का हाथ है। अब ये Santiago Martin है कहां से? तो ये कोयम्बटूर से है। एक ऐसा व्यक्ति जो एक बिलियन से भी ज्यादा का टैक्स भरता है, एक ऐसा व्यक्ति जिसके पास अरबों खरबों की संपत्ति है। एक मामला सिक्किम से भी उठा। सिक्किम सरकार ने कहा कि इस बंदे की वजह से हमें 910 करोड़ रुपए का नुकसान हो गया। अब नुकसान कैसे हो गया? ये आदमी क्या करता है, एक राज्य के टिकट को दूसरे राज्य में बेचने का काम करता है, दूसरा ऑनलाइन टिकटें बेचने का काम करता है, और तीसरा किसी भी टिकट को बढ़ा चढ़ाकर और उसके ज्यादा क्लेम्स हैं, ज्यादा प्राइस उसमें लिए गए हैं, ऐसे दावे करके और उस टिकट को जो है ऊंचा चढ़ा देता है और किसी टिकट को गिरा देता है। कुल मिला के बात यह है कि इस आदमी ने जितनी भी गवर्नमेंट लॉटरीज थी उनके सिस्टम के अंदर ऐसी दखल दी कि सरकारें आज तंग है।
और इसी पूरे मसले के अंदर जब पंजाब हाईकोर्ट में वहां के वकील जो हैं एडवोकेट भानु प्रताप, उन्होंने इस मसले को उठाया कि भाई पंजाब का रिवेन्यू कम क्यों हो, क्योंकि पंजाब सरकार की लॉटरी अभी अभी की तो है नहीं, काफी पुरानी लॉटरी है। और मजे की बात तो ये है कि पंजाब का रेवेन्यू बहुत अच्छा था, बहुत विश्वसनीय लॉटरी थी, लेकिन पंजाब गवर्नमेंट, जो पिछली पंजाब गवर्नमेंट थी, उसने भी कुछ गलतियां की थी। जैसे उसने ये पूरे के पूरे जो पंजाब लॉटरी का ठेका था ये वेस्ट बंगाल सिंडिकेट लिमिटेड को दे दिया था और खुद के हाथों से लॉटरी का काम निकाल दिया था। उसके बाद में जो बाहर की लॉटरियां हैं, सिक्किम की है, मणिपुर की है, महाराष्ट्र की है, वेस्ट बंगाल की है, डियर वालों की है, इन सबको खुली परमिशन दे दी। इस वजह से पंजाब सरकार का जो वो सेल थी वो डाउन हो गई। और दूसरी बात, ये जितने भी लॉटरी वाले हैं इन्होंने क्या करना शुरू कर दिया, इन्होंने ऑनलाइन बेचनी शुरू कर दी और इस ऑनलाइन वाले लफड़े में बहुत फ्रॉड होने लग गया। किसी को टिकट की फोटो भेज दी, पैसे गूगल पे से ले लिए और गूगल पे से जो पैसे लिए उसके बाद उस टिकट, वो टिकट जो थी वो तो वापस सबमिट करवा देते हैं कि भाई बिकी नहीं, और पैसे इनके पास दो नंबर में आ गए। तो ऐसे सब लफड़ों के कारण जो है पंजाब के अंदर लॉटरी का रिवेन्यू कम होने लग गया। और इसी वजह से जब से हाईकोर्ट का निर्देश आया तो सरकार सख्त हुई, लगातार रेड मारी गई। आप देखेंगे जितने भी ये पंजाब वाले लॉटरी बेचने वाले थे, सब लोगों की वेबसाइट आज के टाइम में बंद है। किसी की थोड़ी बहुत चल रही है तो उसमें भी लिखा आ रहा है कि मेंटेनेंस पे है, किसी की चल रही है तो उसके ऊपर केवल रिजल्ट दिखाया जा रहा है दूसरे स्टेट की लॉटरी का। यानी पंजाब स्टेट की लॉटरी को ऑनलाइन बेचना और ऑनलाइन खरीदना, इसके ऊपर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लग गया है। अब मैं ये मानता हूं कि जिस दिन पंजाब स्टेट की लॉटरी दोबारा रिवाइव होके आएगी, नए रेगुलेशंस के साथ आएगी, उस दिन आप ये मान के चलिएगा कि पंजाब स्टेट की lottery equal to Kerala state की लॉटरी हो जाएगी, यानी पूर्ण रूप से एक अच्छे और पारदर्शी तरीके से लॉटरी चलेगी। तो मेन डिस्प्यूट ये है। और रही बात इस मार्टिन की, तो इनकी लाइफ पे पूरी की पूरी वीडियो मैं आपके लिए जल्द लेके आऊंगा। बंदे ने क्या दिमाग लगाया है, मैं तो मानता हूं कि दुनिया का दूसरा हर्षद मेहता है जिसने स्टॉक मार्केट को मैनिपुलेट कर दिया, वैसे ही इस आदमी ने भारत के पूरे लॉटरी सिस्टम को मैनिपुलेट कर दिया। और इतना छोटा सा लॉटरी सिस्टम था जिसे राज्य सरकारें खुद ऑपरेट कर रही थी। उदाहरण के रूप में चाहे महाराष्ट्र का हो, चाहे गोवा का हो, चाहे वेस्ट बंगाल का, चाहे मणिपुर का, चाहे सिक्किम का, चाहे पंजाब का, चाहे केरला का, मतलब बहुत छोटा सा सिस्टम और एक आदमी आता है कोयम्बटूर से और पूरे सिस्टम को कोलैप्स कर देता है। तो अपन इस बंदे की जीवनी के बारे में बहुत जल्द बात करेंगे। खैर, देखते रहिए abc market.